असलाव लेक्वाइब आपरोगों दिस विलाद फाम विजिवली सिर्कार और आज की इस वीडियो के दर हमने बात करनी है EMUI 10 के रिलेटर जो के हुआवे का लेटिस्ट अपरेटिंग सिस्टम है अब विडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं दो तीन चीज़ें क्लियर करना चाहूँगा सबसे पहले तो मैं आपसे अपॉलजाइज करना चाहूँगा बिकाज मैंने EMUI 10 के ऊपर जो विडियो है वो थोड़ी लेट बनाई है और उसके बीचे सबसे बड़ी रीजन ये है कि जब मैं चाइना में आया था तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि हुआवे EMUI 10 को लाँच करेगी लेकिन लाँच इवेंट के ऊपर जब हुआवे ने अपना फ्यूचर हार्मनी यूएस दिखाया और अगर फ्यूचर में गूगल का कोई मसला बनता है तो उसके बाद मुबाइल फोन्स पर भी आ सकती है लेकिन एक वो अपरेटिंग सिस्टम है जो कि Android बेस्ट है और आपको अपने हवावे फोन्स के ऊपर अपडेट की फॉर्म में मिलेगा और उस उपरेटिंग सिस्टम का नाम है EMUI 10 अब EMUI 10 Android Q के उपर बेस है जो कि इस टाइम पर Google का लेटिस्ट उपरेटिंग सिस्टम है और Android Q जो है जितने फीचर्स खुद लेकर आता है वो तो EMUI 10 के अंदर पहले से मौजूद है लेकिन उसके उपर भी Huawei ने कुछ फीचर्स थोड़े बहुत इंक्लूट किये है और उन फीचर्स को आज की इस वीडियो में मैं डिसक्रस करूँगा और इससे पहले कि हम वीडियो में आगे जाएं मैं ये बात आपको बताना चाहूँगा कि अभी के लिए जो Huawei ने कमिटमेंट शो की है वो 27 डिवाइस के लिए है जिनके उपर आपको EMUI 10 की जो अपडेट है वो बहुत जल देखने को मिल जाएगी और ये अपडेट जो है P30 Pro से स्टार्ट होंगी उसके बाद जो Mate 20 सीरीज है उनके उपर आएंगी उसके बाद Mate 10 सीरीज में भी ये आनी है Nova की सीरीज के भी कुछ फोन्स है उसके इलावा Huawei की जो Y सीरीज है उसमें भी कुछ डिवाइसेज है जो सपोर्टेड है मैं उनकी लिस्ट जो है वो यहाँ पर डाल दूँगा इसके लावा Honor के भी काफी फोन्स है जिनके उपर ये अपडेट आ रही है करने से पहले यार मैं आपको एक तौ सबसी पहले एद मुबारे कहना चाहूँगा फिकाज़, जब एद होगी तो उस टाइम पर मैं कहीं पर हवा में हुँगा तो मैं उस टाम पर तो नहीं कर सूँगा हूँ तो मेरी तरफ से आप सब को एडवास ईद मुबारेक और मुझे उमीद है कि आपकी ईद अच्छी गुदरेगी जितनी बाकी कंट्रीज को दी जाती है जिबके कुछ ब्रैंड ऐसे हैं पाकिस्तान के अंदर जो कि पाकिस्तानी मीडिया को लेकर जाना एक अजीब चीज समझते हैं और पाकिस्तान को कभी भी रिपरेजेंट नहीं किया जा रहा होता और वो जो चीज है मुझे काफी आउक कितने हब तक काम करते हैं, उसका तो नहीं बता लेकिन हवावे के क्लेम्स के मताबिक, मैंने यह लिखा हुआ है, जो GPU टर्बो है, जो गेमिंग के दौरान या फिर किसी GPU टास्क के दौरान आएगा, वो 60% बेटर परफॉर्म करेगा, उसके इलावा टर्बो लिंक के नाम से इनने एक टेकनालोजी इंटर्डियूस की है, जो कि आप जब एक से दूसरी अप्लिकेशन में ट्रास्फर होंगे, उस टाइम पर काफी जादा इस्तमाल होने वाली है, या फिर अगर आप मल्टिपल अप्लिकेशन को यूज कर रहे हैं, उसमें काफी इस्तमाल होगी, और अगर आप बात करते हैं उन चीजों की जो कि आपको नजर आएंगी तो उनमें सबसे जो बड़ी चीज है वो डार्क मोड है, अब हुआवे ने अपने EMUI 9.1 के अंदर ही डार्क मोड को इंटर्यूस कर दिया था, लेकिन इस दफ़ा जो डार्क मोड लेकर आया जा रहा है, वो पहले के निस पस बहुत जादा रिफाइंड है, इसके अंदर कुछ मेजर चेंजिस किये गए हैं और सबसे बड़ा मेजर चेंज ये है कि अब आपके डार्क मोड के अंदर जो कलर्स हैं वो चीजों की प्रियॉर्टी के हिसाब से होंगे, तो वो बटन जो कि सबसे ज़सानी से नजर आजाएगा और उसका जो कलर है, उसका कंट्रास्ट बहुत ज़ादा होगा अपने बैक्गराउंड से, जबके ऐसे बटन जो के ज़ादा ज़रूरी नहीं है, उनका कंट्रास्ट ज़रा कम होगा, तो जैसे ही आप स्क्रीन की तरफ देखेंगे, जो API को यूज करके हवावे के फोन के उपर डार्क मोड इंटरी उसकर सकते हैं, और मुझे उमीद है कि जल्दी जो बाकी भी कंपनीज हैं वो ये चीज़ कर देंगी, अभी के लिए जो डेमो दिखाया गया था, वो तकरीबन सारे ही चाइनीज अप्लिकेशन थी, और उनके इंदर डार्क मोड जो था, वो रन कर रहा था, इसके इलावा एक और चेंज जो किया गया है, वो आइकन्स के साइज और उनके डिस्प्लेस्मेंट के दरम्यान में है, यानि कि अब आपको जो आइकन्स का साइज है अपने फोन के उपर वो थोड़ा सा बड़ा देखने को मिलेगा, और उनके दरम्यान में जो स्पेस है, उसको भी थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया गया है, और इसको इसलिए किया गया है कि एक तो देखने में जरा असानी हो जाएगी, बड़े बड़े आइकन्स होंगे, और दूसरा जब आप एक हाथ से यूज़ कर रहे होते हैं इसके अंदर कलर मोड को भी सपोर्ट कर दिया गया है, तो आपको सिर्फ वाइट कलर का डिस्पले नहीं मिलेगा, अगर आप चाहेंगे तो आपको कलर डिस्पले वाली जो आप्शिन है वो भी मिल जाएगी, और उसने काफी एक्जेंपल भी होँआ पर शोकी थी जहाँ आपको कलर किसम की कलॉक्स और वो चीज़ें आ रही थी, बड़ी खुबसूरत से लुक थी, अदर देट कैमरा इंटरफेस को भी थोड़ा बहुत चेंज किया गया है, अब कैमरा इंटरफेस के अंदर कोई नए फीचर नहीं डाले गए, लेकिन उसकी जो लुक है उसको ब भी भी कर सकेंगे, तो फॉर एक्जेंपल, अगर आप वीचैट या वाटसाइप अगरा यूज़ कर रहे हैं और उस पर कोई मैसेज आता है, कोई दोस्त आपको कोई तस्वीर भेजता है, तो आप अपने कम्प्यूटर के ऊपर अपने मॉबाइल फोन की मुकमल स्क्रीन तो आटोमेटिकली वो तस्वीर आपके कम्प्यूटर में भी सेव हो जाएगी, तो इससे आपका जो वर्क फ्लो है वो काफी जादा तेज हो जाएगा, आपको तारे लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको कोई खास सॉफ्टर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं तो आपके मुबाल फोन के अंदर जो कैमरास लगे होते हैं, आप नॉर्मली उनका यूज़ करते हैं जब आप विडियो कॉल कर रहे होते हैं, लेकिन अब क्या होगा, कि आप दूसरी डिवाइसे के कैमरास को भी यूज़ कर सेकेंगे, और इस डेमो के लिए हवावे ने DJI का ड्रोन शो किया था, पहले हमें लगा कि ये फीचर सिर्फ हार्मनी का है, लेकिन ये EMUI में भी आ रहा है, और सीन कुछ इस तरह करके था कि एक ड्रोन है, जो के यहां से 13 किलो मीटर दूर था, और उसके जो कैमरा से चीज़े रिकार्ड हो रही थी, वो विडियो कॉल क हैं, उनमें स्पीड बहुत डिपेंड करती है, तो जब तक मैं इसको एक्चुल में यूज नहीं कर लेता, मैं आपको कोई फाइनल वर्डिक्ट नहीं दे सकता, इसके इलावा मैं ये बात आपको बता दू कि एक मेजर चेंज मैंने ये भी देखा है, जब आप एप्लिके हैं, तो मुझे उमीद है कि आपको EMUI 10 की जो अपडेट है वो जल्दी मिल जाएगी, मुझे कमेंट से बताइएगा कि आपके क्या उपीनियन्स हैं, कौन से ऐसे फीचर्स हैं जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे और हवावे ने इंक्लूड नहीं किये, क्या चीज आपको ब Allah Hafiz